नमस्कार, kashish news का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ। चुनाव आयोग की टीम झारखंड दौरे पर आई है और ऐसे में अब सभी के मन में ये सवाल है कि आखिर झारखंड में विधानसभा का चुनाव कब होगा, उसकी तारीख क्या होगी, और साथ ही लोग ये भी जानना चाहते हैं कि आखिर कितने चरणों में चुनाव इस बार करवाए जाएंगे। देखिए, सबसे पहले आपको बता दें कि आज और कल चुनाव आयोग की टीम झारखंड दौरे पर है और चुनाव आयोग की टीम ने तमाम राजनीतिक दलों के साथ बैठक भी की है, चर्चा भी की है। हमारे साथ वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष हैं, उनसे जुड़ेंगे और इन तमाम सवालों के जवाब तलाश करेंगे कि आखिर झारखंड में चुनाव कब होने की संभावना है। तो मेरा पहला सवाल आपसे यही रहेगा कि इस बार झारखंड में चुनाव कब हो सकता है, कितने चरणों में हो सकता है?
देखिए, चीफ Election कमीशन राजीव कुमार की अध्यक्षता में एक टीम आई है झारखंड में और टीम दो दिवसीय दौरे पर है, यानी आज भी और कल भी। इस दौरान राजनीतिक दलों से लेकर प्रशासनिक महकमे के अधिकारियों से लेकर ईडी और तमाम एजेंसियों सबके साथ बैठक करेगी और इस संभावनाओं को टटोलेगी कि आखिर कब चुनाव कराया जाना बेहतर होगा। पहले राउंड की बातचीत हो चुकी है, चरणबद्ध तरीके से अधिकारियों से भी मुलाकात होनी है। अब तक जो बातचीत हुई है, यानी कि छः राष्ट्रीय दल और तीन क्षेत्रीय पार्टियों से जो चीफ Election कमीशन की टीम की जो मुलाकात हुई है, उसमें पार्टियों से जो सुझाव मांगे गए हैं उस मुताबिक ज़्यादातर राजनीतिक दल चाहते हैं कि इस बार चुनाव जो हो वो कम चरण में हो, यानी कि ज़्यादा लंबा न खींचे। अब ये मांग क्यों हो रही है? इसलिए हो रही है क्योंकि पिछली बार यानी 2019 में जो चुनाव हुआ था विधानसभा का, उस दौरान 30 नवंबर से 20 दिसंबर तक चुनाव की प्रक्रिया चली थी और पांच चरण में चुनाव हुए थे। 23 दिसंबर को नतीजे आए थे और इस बार भी जो है मतलब चुनाव राजनीतिक दल जो हैं उनके मन में ये आशंका थी या कुछ ये था कि शायद वही चीज़ें रिपीट ना हो, चूँकि टेस्टेड है, वैसा होता आया है। इक्यासी विधानसभा सीट है, बहुत ज़्यादा सीट नहीं है, तो ये मुमकिन है कि चूँकि जितने भी दल हैं वो लोग भी ये डिमांड कर रहे हैं, तो मुमकिन है कि दो से तीन चरणों में, और ऐसी जानकारी छन कर भी सामने आ रही है, हालांकि अभी तक पुष्टि नहीं हुई है, अभी तक चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान नहीं किया है कि कितने चरणों में होगा, लेकिन निर्वाचन आयोग के सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है कि दो तीन चरणों में चुनाव कराए जा सकते हैं। पिछली बार पाँच चरण में हुए थे, इस बार दो तीन चरण में भी संभव है। और सिर्फ आजसू ने ये डिमांड की है कि आराम से यानी निष्पक्ष तरीके से हो, इसके लिए समय चाहे जितना भी लगे कोई मैटर नहीं करता, लेकिन ज़्यादातर दल यही चाह रहे हैं। और उसमें से सब दल अलग-अलग अपनी अपनी बातें भी रख रहे हैं, जैसे कि बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा के बारे में चर्चा हुई तो उन लोगों ने मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करवा लिया है तो वो हटाया जाए। गृह सचिव के बारे में बीजेपी की तरफ से मांग की गई है कि वो चुनाव में मतलब किसी विशेष दल के लिए वो काम कर सकती हैं तो उनको हटाया जाए, उनको इस चुनावी प्रक्रिया से दूर रखा जाए। उसी तरीके से जेएमएम और कांग्रेस ने भी बीजेपी पर कई तरह की आरोप लगाए हैं कि जो हिंदू मुस्लिम करने की कोशिश हो रही है इस तरह से ना हो। बीजेपी की तरफ से कांग्रेस के कुछ नेताओं को जो जात पात या बाकी चीज़ों पर बयान देते हैं उन नेताओं को रोकने की मांग की गई, ये सारी चीज़ें हुई है। तो कुल मिलाकर के जो प्रथम चरण की जो बातचीत हुई है राजनीतिक दलों से, उस मुताबिक ये बातें करीब करीब सामने आ रही है कि दो से तीन चरणों में चुनाव हो सकते हैं। अब चुनाव कब हो सकता है तो देखिए इस दौरान फेस्टिव मतलब शुरू हो गया, फेस्टिवल का महीना शुरू हो गया है। दुर्गा पूजा है, उसके बाद ठीक दिवाली आती है, उसके बाद छठ पूजा होती है। तो राजनीतिक दलों ने चुनाव आयोग की टीम से ये भी मांग की है कि इन सब चीज़ों का ख्याल रखा जाए ताकि चुनाव प्रभावित ना हो। उस दौरान फेस्टिवल के दौरान काफ़ी संख्या में लोग उपवास पे रहते हैं या पूजा पाठ में व्यस्त रहते हैं, तो अगर वोटिंग होगी तो शायद उतनी संख्या में लोग वहाँ पर मतदान केंद्र तक ना पहुँच पाएँ, तो वोटिंग परसेंटेज पर असर पड़ेगा।
लोग ना पहुंच
और चुनाव आयोग हमेशा ये चाहता रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा, यानी पिछली बार जो मतदान का प्रतिशत रहा है उसका रिकॉर्ड इस बार बीट हो, और इसके लिए लगातार कैंपेन भी किया जाता है, जागरूक भी किया जाता है। तो चुनाव आयोग की टीम भी ये नहीं चाहेगी कि त्यौहार की वजह से वोटिंग प्रतिशत में गिरावट आए, तो ये मद्देनज़र रखते हुए ही आगे तारीखों का ऐलान हो सकता है। वैसे कहा जा रहा है कि अक्टूबर मिड तक चुनाव की तारीखों का ऐलान हो सकता है और चुनाव की जो प्रक्रिया है वो नवंबर मिड से लेकर के दिसंबर तक चुनाव की प्रक्रिया हो सकती है, तीन चरण में या चार चरण में। वैसे दो से तीन चरण में बात सामने आ रही है। और चूँकि पाँच जनवरी को सरकार का, नई सरकार का गठन कर देना है, तो उससे पहले ही सारी प्रक्रिया पूरी करनी है। यही वजह है कि पिछले बार तेईस दिसंबर को वोटिंग के नतीजे भी सामने आ गए थे। तो वही नवंबर मिड से लेकर के दिसंबर तक चुनाव की प्रक्रिया संपन्न हुई, दिसंबर में ही परिणाम सामने आ जाएंगे और जनवरी में उम्मीद की जाती है, या फिर जनवरी में बाध्यता भी है कि नई सरकार का जो शपथ ग्रहण समारोह होता है वो सब कुछ हो। तमाम दल कोशिश कर रहे हैं अभी से भी, चूँकि जैसे ही चुनाव आयोग की और चीफ Election कमीशन खुद आए हैं तो अब मुझे लगता है कि ज़्यादा वक्त नहीं बचा है। अब सितंबर समाप्त होने वाला है, अक्टूबर के मिड तक चुनाव की तारीखों का ऐलान भी हो सकता है।
बिल्कुल, यानी फिलहाल ये मानकर चलना चाहिए चूँकि तीन अक्टूबर से नवरात्र की शुरुआत भी हो रही है, यानी जैसे ही रामनवमी होगी उसके बाद जैसा आपने बताया कि मिड अक्टूबर में, यानी इसके बाद तारीख का ऐलान होगा ताकि तमाम राजनीतिक दलों को वो समय भी मिल सके। एक और चुनौती ये भी है कि चूंकि कई ऐसे क्षेत्र हैं जो नक्सल प्रभावित है, तो जिम्मेदारी चुनाव आयोग की भी बहुत बड़ी है कि कैसे आ, उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव संपन्न कराया जा सके। तो ये भी एक चुनौती है और इन तमाम चीज़ों को देखने के बाद, समझने के बाद ही तारीखों का ऐलान हो।
बिल्कुल बिल्कुल, और यही वजह है कि चुनाव आयोग की टीम आती है और सारी चीज़ों को देखती है कि भाई कितनी तैयारी है और कहाँ पे तैयारी में चूक है, वो दिशा निर्देश देती है और उस पर द्रुत गति से काम चलता है, तब जाकर चुनाव की प्रक्रिया आसान नहीं होती है। तो ये सारी चीज़ें संभावनाएं टटोलने के लिए और दिशा निर्देश देने के लिए आए हैं। डीजीपी से भी बातचीत होने वाली है, सब जो भी अधिकारी लोग हैं, प्रशासनिक महकमे के लोगों से भी बातचीत होगी और इसीलिए चरणबद्ध तरीके से मतदान होता है कि जो नक्सल प्रभावित इलाके हैं वहाँ पर वोटिंग वोटिंग का जो टाइमिंग होता है वो भी कम रखा जाता है कि शाम होने तक, यानी अंधेरा होने से पहले ही जो भी ईवीएम मशीन है वो सही जगह पहुँच जाए, यानी कुछ इलाके से, दुर्गम इलाके से। ये भी देखा जाता है कि कई जगह जो बूथ है वो काफ़ी दूर पर है और जो वोटर हैं वो काफ़ी दूर से सफ़र करके, और कई जगह रास्ते भी नहीं हैं पहाड़ी इलाका में, तो उन सब चीज़ों की भी तैयारी करनी होती है कि कैसे वोटरों को मतदान केंद्र तक पहुंचाया जाए। तो तमाम संभावनाएं टटोलने के बाद एकदम चुनाव आयोग की टीम ये समझ आई कि हाँ अब किया जा सकता है, तभी चुनाव की तारीखों का ऐलान होगा। वैसे अक्टूबर के मिड में चुनाव की तारीखों का ऐलान हो सकता है। वोटिंग की जो प्रक्रिया होगी वो नवंबर मिड से दिसंबर तक होगी। वैसे उससे पहले भी बहुत सारे होते हैं, नॉमिनेशन होता है, नॉमिनेशन वापस लेने की तारीख होती है, सब बहुत सारी चीज़ें होती है, प्रचार करने का समय मिलता है। तो इसके लिए अक्टूबर मिड में ज़रूर मुझे लगता है कि तारीखों का ऐलान हो जाएगा।
चलिए, यानी अक्टूबर मिड में तारीखों का ऐलान होगा और जैसा हमारे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष ने बताया कि नवंबर लास्ट से और दिसंबर के पहले सप्ताह में चुनाव संपन्न हो जाएंगे और उसके बाद मतगणना होगी और मतगणना के बाद झारखंड में कौन इस बार सरकार बना पाता है ये देखना होगा। फिलहाल इंतजार बस थोड़ा सा आपको और करना होगा। फिलहाल चुनाव आयोग की टीम झारखंड दौरे पर है। तमाम चीज़ों को देखने के बाद, समझने के बाद अक्टूबर, मिड अक्टूबर यानी 15 अक्टूबर के बाद किसी भी दिन चुनाव की तारीख का ऐलान चुनाव आयोग की तरफ से किया जा सकता है। झारखंड की खबरें लगातार आपको दिखाते रहेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।